कहिए कैसे हैं आप? नशा कोई भी हो, नशा कोई भी हो, वो शान का प्रतीक है या नाश का प्रतीक है। यकीनन आप भी यही सोच रहे होंगे कि शान का तो नहीं, हाँ नाश का ज़रूर प्रतीक है। फिर भी कुछ लोग समझते ही नहीं है, नशे पे नशा किए जाते हैं। अगर मैं आज स्पेशली ख़ास तौर पर शराब की बात करूं तो कितने परिवार बर्बाद हो गए, कितनी लेडीज़ टेंशन में चली जाती हैं और हस्बैंड्स हैं कि समझते ही नहीं है। अभी जैसे मेरे पास यूट्यूब पर आप सबके बहुत सारे कमेंट्स आते हैं। कल एक लेडी का कमेंट आया हुआ था, उन्होंने लिखा हुआ था कि वो थर्टी एट इयर्स की हैं और दो बच्चे हैं उनके, एक फोर्थ में और एक सिक्स क्लास में, और हस्बैंड है कि हर रोज़ शाम को पीते हैं और पीते हैं, बहुत पीते हैं। उनको कितना मना कर दो उनको कोई समझ नहीं आता। अब मैं क्या करूं, क्या मैं खुद पीना शुरू कर दूं? जब ये लाइन मैंने पढ़ी ना कि क्या मैं खुद पीना शुरू कर दूं, तो इससे शायद तनाव मेरा भी कम हो जाए, तो मुझे बहुत महसूस हुआ। मुझे लगा कि आज यही बात करनी चाहिए कि शराब जब आदमी पिए, जब हस्बैंड पिए तो किस तरह से डील करे लेडीज़। बात सिर्फ एक लेडी की नहीं है, बहुत सारे इस तरह के मैसेजेस आते हैं कि क्या करना चाहिए ऐसी सिचुएशन में, हमें क्या करना चाहिए। कितनी बार मना कर लिया, समझा लिया, लड़ाई झगड़ा हो गया, पर वो समझते नहीं है, तो क्या करें। तो आज मैं इसी बारे में बात करने आई हूँ कि क्या करें। देखिए, सबसे पहले और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात पता है क्या है, वो ये है कि आप अपना ख्याल रखिए। जैसे उस लेडी को तो मैंने बहुत बातें लिख के बताई थी, वही सब बातें और उसके अलावा कुछ और बातें मैं सब शेयर कर रही हूँ कि सबसे पहले और सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात यह है कि अपना ख्याल रखिए। आपको कुछ हो गया तो क्या होगा परिवार का। आपने थोड़ी सी हिम्मत रखनी है और अपने आप को तनाव मुक्त रखना है। मतलब आप, मैं आपको थोड़ी कुछ बातें भी बताऊंगी, पर सबसे पहले सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि खुद को पॉजिटिव रखना है, खुद को ठीक रखना है, अपनी सेहत को, बच्चों के लिए ही सही, अपने आप को ठीक रखना है। बेशक जब बहुत ज़्यादा सिचुएशन वर्स्ट हो जाती है ना, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, तो लेडीज़ भी एक्सट्रीम सोचने लगती हैं, जबकि ज़रूरत क्या है कि अपना ख्याल रखें, पॉजिटिव रहें, अपनी सेहत का ख्याल रखें, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। फिर बात आती है कि क्या करें। देखिए, ये एक चीज़ एक दिन में तो नहीं होगा कि आपने आज मना किया और कल से उनकी शराब बंद हो गई, एक दिन में नहीं होगा। तो थोड़ी सी पेशेंस रखिए और फिर अब क्या करना है आपको कि इस पे काम करना है कि किस तरह से मैंने इस चीज़ को हैंडल करना है, इस सिचुएशन को मैंने हैंडल कैसे करना है। देखिए, आप पहले ना कारण पता लगाने की कोशिश कीजिए कि क्या उनको कोई टेंशन है इसलिए पी रहे हैं, या उनका कोई फ्रेंड सर्कल है इसलिए पी रहे हैं, या अब उनकी हैबिट ही बन चुकी है। चलिए हम ये मान लेते हैं कि ये उनकी आदत बन चुकी है और वो रोज़ लेते हैं, और रोज़ भी लेते हैं और बहुत सारी लेते हैं। अब कैसे करें? आम तौर पर क्या होता है कि जैसे मान लीजिए हस्बैंड बाहर से ड्रिंक करके आए या चलो घर पे कर रहे हैं, तो लेडीज़ फ्लेयर अप हो जाती हैं। गुस्सा आना स्वाभाविक है, पर वो बहुत ज़्यादा रिएक्ट करती हैं। जैसे पी के आ गए तो आ गए पी के क्या, और तुम्हारे तो रोज़ का यही हो गया, इस तरह से ना लड़ने झगड़ने लगती हैं।
या फिर क्या होता है कि हस्बैंड आया घर पे, ड्रिंक करके आया हुआ है, बहुत ज़्यादा उनको चढ़ी हुई है, ऐसी सिचुएशन में आप शांत हो जाएं। बहुत ज़्यादा वो ड्रिंक करके आए हैं, बहुत ज़्यादा नशे में हैं और वो कुछ बोलना भी चाह रहे हैं, आपसे कुछ बात करना चाह रहे हैं, तो कोई ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल आप साफ बोल दो कि हम सुबह बात करेंगे, अभी आप सो जाओ, जो भी है बस एक बार ये निमटे, ये बात निमटे कि एक बार सो जाओ, सुबह बात करेंगे। एक्चुअली क्या होता है कि जब ड्रिंक करके आते हैं आदमी लोग तो उनके सामने बोलने का कोई फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि वो अपने सेंसेस में तो होते नहीं है, अपने होश में नहीं होते, फिर फ़ायदा क्या है। फिर दस लोग भी सुनते हैं, बात भी बढ़ती है, परिवार, बच्चे, सब पे बुरा असर पड़ता है। तो इसलिए बेस्ट यही है कि हम अब अगर हमने सिचुएशन को अब से डील करना शुरू कर दिया, किस तरह से किया कि हम एकदम जब पी के आए हैं या जब बहुत ज़्यादा ड्रिंक हो गई तो कुछ नहीं कहना, बिल्कुल खुद भी कूल रहना है, खुद भी शांत रहना है और उनको भी शांत करने की कोशिश करनी है। वो बात करते हैं, कुछ हाथ हूथ उठाने की कोशिश करते हैं तो वहाँ से हट जाइए, पर उनके सामने मत ही आइए। बेस्ट यही है कि एक बार, एक बार के लिए सामने उनके मत आइए। फिर बात आती है कि कब बात करें, जिस समय नशे में हो उस समय ना बात करें, बाद में वो खुद ही नहीं बात करते। तो देखिए ऐसा नहीं है, आपको अगर इस सिचुएशन को हैंडल करना है, डील करना है, तो जिस समय उनका नशा पूरी तरह से उतर जाए, यानी अगले दिन, या बिल्कुल वो सोबर हो, शांत बने हो, शांत बने हो, तब उनसे बात करनी है। और बात भी करनी है वो भी बिल्कुल शांति से। उनसे ना या तो समय ले लीजिए कि मैंने आपसे 10-15 मिनट बात करनी है, आप कब समय दे सकते हैं, और बहुत सीरियस बात करनी है, गंभीर विषय पे बात करनी है। और उस समय ये कोशिश कीजिए, अगर घर पे कर रहे हैं तो घर पे कोई ना हो, या बाहर चले जाइए, कहीं भी पार्क में चले जाइए, किसी होटल में चले जाइए कि जहाँ पे कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, और थोड़ी देर के लिए अपना फ़ोन स्विच ऑफ कर दीजिए। क्योंकि जब हम इस बात को गंभीरता से करेंगे, कोई फ़ोन आएगा या कोई मिलने आ गया, तो कोई घर पे घंटी हो गई, बच्चे कुछ कह रहे हैं, तो वो चीज़ ख़त्म हो जाएगी। इसलिए ज़रूरी यही है कि बिल्कुल आप दोनों हो और बिल्कुल अकेले हो और इस बात को बिल्कुल क्लियर करें। पर इस बात का भी ध्यान रखें, जब आप हस्बैंड से बात कर रहे हैं ना, तो बिल्कुल शांत होके, बिल्कुल आराम से, और हस्बैंड को तुम ऐसे हो गए, तुमने ये कर दिया, तुम तुम्हें बच्चों की फिक्र नहीं है, ऐसा कुछ नहीं कहना। ब्लेम हस्बैंड को नहीं करना, ब्लेम करना है शराब को। बात करनी है अपनी फीलिंग्स की कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि ये क्या हो रहा है, मैं बहुत परेशान हूँ, आप हल निकालो कि मैं क्या करूँ ऐसी सिचुएशन में, मैं बच्चों को क्या-क्या जवाब दूँ। बच्चे देखते हैं इस तरह से आपको नशे में लड़खड़ाते हुए देखते हैं, मुझे शर्म आती है, मुझे क्या करना चाहिए, आप मुझे ये बताओ, क्या मैं रोऊं, क्या मैं तनाव में रहूं, क्या मैं बच्चों का ख्याल ना रखूं, मैं क्या करूं। हस्बैंड को ही बताने दीजिए कि वो क्या करें।
उनसे एकदम कूलली आराम से बात कीजिए और इसके इफ़ेक्ट्स बताइए कि आपके शरीर पे ही सिर्फ इफ़ेक्ट नहीं डाल रही, वो तो डाल ही रही है, जो आपके शरीर को होगा वो तो होगा ही, पर फैमिली का क्या होगा। और ना अलग-अलग एग्जाम्पल्स दीजिए, जैसे कि एक हमारे नोन है, वो मेरी पड़ोसी की एक और सहेली है, वो उसका हस्बैंड ड्रिंक करके चला रहा था, बहुत ज़बरदस्त एक्सीडेंट हुआ, या डॉक्टर ने मना ही कर दिया, डॉक्टर ने बिल्कुल साफ मना कर दिया एक को कि भाई अगर तुम अब पियोगे तो अब कुछ नहीं हो सकता, फिर मामला बिल्कुल ख़त्म है। इस तरह की कि एक और नोन है, जैसे वो छोड़ के चली गई अपने हस्बैंड को, इस तरह के कि वो नहीं समझ रहा था। अलग अलग एग्जाम्पल्स दे के ना हस्बैंड को बताइए, पर इस तरह से भी ना हो कि आप बिल्कुल ऐसे गुस्से में बोल रही हैं कि उसने तो ऐसे कर दिया, आराम से बिल्कुल, कि बहुत ज़बरदस्त इफेक्ट डालता है। आप समझने की कोशिश करो इस बात को, ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। मुझे लग रहा है कि हमारे बीच की दूरियां बढ़ रही हैं, आप इस चीज़ को समझो कि क्या होगा। इस तरह से अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस कीजिए और आपकी फीलिंग से ईमानदारी झलके, क्योंकि आप परेशान हैं ना, वो परेशानी आनी चाहिए, आपकी बातों में आनी चाहिए, उनको सोचने दो एक बार। देखिए, जब हम बात करते हैं ना कि आ, किस तरह से छोड़ सकते हैं शराब, तो जहाँ तक मैं सोचती हूँ कि तीन वजह हो सकती है कि शराब छोड़ दें। कि एक तो जब तक उनके मन में खुद आए, अपने मन में आए कि हाँ मैंने तो छोड़नी है, मेरे को ये सूट नहीं करती, मेरे फैमिली के लिए ठीक नहीं है, जब इस तरह की फीलिंग खुद आए ना तो छोड़ सकते हैं। खुद अपने अंदर आए कि नहीं बस, हाँ बस बहुत हो गया, मुझे छोड़नी है। एक बात तो ये। दूसरी, जब डॉक्टर ही जवाब दे दे कि अगर अब आपने ली फिर हम हमारे पास कोई नहीं है, फिर तो बस अब आपने ली तो आपका खेल ख़त्म है। और तीसरा हो सकता है कि जैसे वाइफ समझाए, हस्बैंड को आदत है बहुत ज़्यादा ड्रिंक करने की, तो वाइफ की भूमिका वो किस तरह से हैंडल करे, किस तरह से आराम से, संयम से, पेशेंटली इस बात को हैंडल करे और पूरा ध्यान रखे, और एक दिन ऐसा आए कि हस्बैंड छोड़ दे। बात ये नहीं है कि ऐसा होता नहीं है या हस्बैंड छोड़ते नहीं है, बहुत केसेस हैं ऐसे, बहुत सारे केसेस हैं जब लेडीज़ की विजय हुई है, जीत हुई है और हस्बैंड ने छोड़ दी। कैसे छोड़ दी? कि वाइफ ने बहुत आराम से सिचुएशन को हैंडल किया। देखिए, ओवरनाइट तो ये चेंज आता नहीं है, अगर हम ये सोच लें कि रातों रात चेंज हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, पर हम अपनी बोली से, अपने व्यवहार से हम चेंजेस ज़रूर ला सकते हैं। हम ये बोलते हैं कि चलो आपकी आदत है, मान लिया, अब इसको जो क्वांटिटी है जितनी आप लेते हो उसको कम कर दो, धीरे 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 इसको कम कर दो, जितना आप ले रहे हो उसको कम कर दो। और जैसे एक दो दिन है, जैसे कोई जैसे होता है ना कि शनिवार हो गया या मंगलवार हो गया, तो ये भगवान के दिन होते हैं, इस दिन मत लो। कहने का मतलब ये है कि हमें धीरे धीरे उनकी अटेंशन डाइवर्ट करनी है। पहले तो हमें उनसे आराम से बैठ के बात करनी है और फिर अपनी फीलिंग्स को उनको बताना है, बजाय उनका उनके ऊपर दोष लगाने के, ब्लेम करने के उनको कि आप ऐसे हो गए, आप ख्याल नहीं रखते, मैं छोड़ के चली जाऊंगी, ये कुछ नहीं। एकदम कूलली ठंडे दिमाग से कि हम ऐसे करते हैं कि आप लो, बेशक लो, पर इसकी क्वांटिटी कम कर दो। इतनी लो, इतनी क्वांटिटी होनी चाहिए कि आप रात को बच्चों के साथ डिनर कर सको, रात को कोई फ़ोन आए तो आप उसको अटेंड कर सको, रात को कहीं जाना पड़े तो आप जा सको हमारे साथ। हम इस तनाव में ना रहे कि हमें नींद ही ना आए सारी रात कि क्या होगा। और हस्बैंड से भी पूछिए कि आपको क्या लगता है, अभी जिस समय आपको लगता है कि आपको लेने की ज़रूरत है या आपको पीना पड़ रहा है, तो कोई ऐसा फ्रेंड है या कोई ऐसे रिलेटिव है, उनके पास चले गए, उनको बुला लिया, कुछ भी ऐसा किया कि वहाँ से ध्यान हट जाए। तो प्लानिंग करके, लिमिट सेट करके भी बहुत फ़र्क पड़ता है। और जब ये सब चीज़ें होने लगे, जब आपको भी लगे कि हाँ आज ठीक है, जैसे कल नशे में आए थे आज नहीं आए, और धीरे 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 इम्प्रूवमेंट हो रही है, फ़र्क पड़ रहा है, तो आप अप्रिशिएट भी कीजिए उनको। और उनमें जो क्वालिटीज़ हैं और भी कोई अच्छी बात है उसको बाहर निकालने की कोशिश कीजिए कि पहले आप ऐसे करते थे, अब भी वो करते हैं। जैसे आप गिटार बहुत अच्छा बजाते थे, कोई भी कोई भी जो खासियत है, राइटिंग बहुत अच्छी करते थे, कुछ लिखते थे, बच्चों के साथ आप इस तरह की बच्चों के साथ बैठ के एंजॉय करते थे, पहेलियाँ करते थे, कोई भी उनकी जो खास बात है ना उसको उभारने की कोशिश कीजिए। पर इसमें जो भूमिका है ना वो वाइफ की होती है। देखिए घर, हम कई बार ये सोचते हैं ना कि क्या सारी भूमिका लेडी की है, सारा घर वही बनाए। बहुत लेडीज़ के इस तरह के भी आते हैं कि हमें क्यों पिसे। तो देखिए घर तोड़ने में कितना टाइम लगता है, एक सेकंड नहीं लगता। आप छोड़ के चले जाइए, धमकी दे के चले जाइए और तलाक के पेपर भिजवा दीजिए, ख़त्म है बात। पर जब बच्चे हो गए, एक फैमिली है, तो हम जिस सोसाइटी में रहते हैं ना, इस सोसाइटी में हमें मिलके ही रहना चाहिए। हमारी सोसाइटी अभी बहुत जल्दी ये अलाउ नहीं करती कि चलो अलग हो जाओ, बस फिर किसी और से शादी कर लो। हमारी सोसाइटी में लेडीज़ क्या करती हैं कि वो सह लेंगी, बहुत कुछ सहती हैं, पर रहती भी हैं। और अगर इस बात को हस्बैंड लोग समझे तो बहुत अच्छा है। परिवार को पूरा योगदान देती हैं लेडीज़ कि किसी भी तरह से एक साथ रहें, मार भी खाती हैं। कितने लोग होते हैं हिंसक हो जाते हैं, मारने लगते हैं, शराब पी के मारने लगते हैं, फिर भी नहीं चाहती वो। उनको ये लगता है कि बच्चों का क्या होगा, वो उनके दिमाग में बच्चे ही आते हैं, सीधा ही सीधा बच्चे आते हैं कि बच्चों का क्या होगा। तो हस्बैंड्स को भी सोचना चाहिए। और अगर आराम से कूलली डील हो रही है बातें कि भाई हम आराम से सिचुएशन को हैंडल करेंगे, पर आप इसको धीरे धीरे कम कर दो। हम एकदम से पूरी जैसे होता है ना जज बन के फैसला नहीं सुना देंगे कि छोड़ो नहीं तो मैं जा रही हूँ तुमको छोड़ के। आराम से, उनको जो आदत पड़ी हुई है बहुत मुश्किल है ये आदत छोड़ना, पर छूट भी जाएगी, पर उसमें आपका सहयोग भी चाहिए। तो थोड़ा सा कूल होके शांत दिमाग से सोचिए कि पहली बात तो जो आपने लिखा, एक जो जैसे मैं स्टार्टिंग में बता रही थी कि उन्होंने लिखा है कि क्या मैं ही पीनी शुरू कर दूं, इसको मैं ही पीना शुरू कर देती हूँ, ये अच्छा रहेगा, तो ये तो बिल्कुल भी सही नहीं है। आप समझाइए और आप सिचुएशन को बहुत अच्छी तरह हैंडल कीजिए एकदम ठंडे दिमाग से, और हो जाएगा। इस बात पे विश्वास रखिए कि हो जाएगा, पर एकदम से नहीं होगा, ये चीज़ भी मान के चलिए। नशा छोड़ना आसान नहीं है, ये चीज़ भी मान के चलिए। और अगर बहुत ज़्यादा शराब के आदी हैं, बहुत ज़्यादा, फिर भी नहीं समझ रहे और हाथापाई भी बहुत करते हैं, फिर आपको सोचना होगा इसका कोई और रास्ता। पर एक बार ट्राई तो दीजिए अपने आप को, एक बार ट्राई दीजिए। वो कहते भी है ना कि हिम्मत हार के बैठना अब हमें मंजूर नहीं, बेशक मंजिल दूर है हमसे, हम मंजिल से दूर नहीं। तो एक बार हिम्मत रखिए, अपने आप को बोल्ड बनाइए और इस सिचुएशन का सामना कीजिए। और अगर लग रहा है कि कोई, कोई हल नहीं है इसका, बहुत सब कुछ करके देख लिया, कुछ भी नहीं है, फिर घर के बड़े बुजुर्गों से बात कीजिए कि क्या करना चाहिए। फिर सिचुएशन आपके हाथ में नहीं है, क्योंकि हर रोज़ मार पिटाई खाना भी, ऊंचा ऊंचा वो बोल रहे हैं उसको सहना भी कोई फ़ायदा नहीं है। फिर आपको अपने घर के बड़े बुज़ुर्गों से सलाह लेनी चाहिए कि क्या करना चाहिए। तो कल फिर मिलूंगी एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक स्माइल भी रखिए और पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव सोचिए। और हाँ, अगर आपने मेरा यूट्यूब वाला चैनल सब्सक्राइब कर लिया तो बहुत बहुत और बहुत सारा धन्यवाद। नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और सब्सक्राइब करने के साथ साथ ना इसमें जो एक बेल का बटन है ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपके पास मैसेज या नोटिफिकेशन आ जाए। ठीक, बाय।